हेलो एवरीवन, आज है सिक्स जून और आज इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं जियो फाइनेंशियल सर्विस के बारे में। देखिए, तीन सौ पचास रुपये का शेयर है, तकरीबन डेढ़ परसेंट की तेज़ी यहाँ पर देखने को मिली है। और देखा जाए तो पिछला कुछ दिन जो थे वो थोड़े बहुत अप्स एंड डाउन्स वाले रहे। पहले एक अच्छी तेज़ी देखी, तीन सौ चालीस से बेहतरीन रफ्तार की तरफ गया, तीन सौ पैंसठ पे गया, लगातार गिरता गया ये। और जैसे ही एग्जिट पोल के नंबर्स आए थे उसके अगले दिन मंडे को एक अच्छी तेज़ी आई। उसके बाद जिस दिन रिजल्ट्स अनाउंस हुए और पूरे बाज़ार में भयंकर तरीके से गिरावट आई थी, तो यहाँ पर भी एक मेजर फॉल आया, तीन सौ पचपन से सीधा तीन सौ बत्तीस पर आ गया। लेकिन कल अच्छी तेज़ी आई और आज भी अच्छी तेज़ी की तरफ जाता नज़र आ रहा है। और जैसे कि हम सब जानते हैं कि कहीं ना कहीं एनडीए की सरकार अब बन रही है और पीएम मोदी अगले पीएम बनने वाले हैं, तो दोबारा से मार्केट जो है वो रिकवर कर रहा है। बात करेंगे वीडियो में इसके बारे में, लेकिन उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ अभी इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आगे भी बहुत सारे वीडियोस हैं जो आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेंगे। तो तीन सौ पचास रुपये का शेयर है जियो फाइनेंशियल सर्विस का और आज तकरीबन डेढ़ परसेंट की तेज़ी है। देखो, फ्यूचर प्लान मुझे इनके अच्छा लग रहे हैं, काफ़ी अच्छे लग रहे हैं। अभी पाँच दिन पुरानी ही जो खबर थी यहाँ पर कि भाई साहब उन्होंने अपनी ऐप लॉन्च करी है जियो फाइनेंस के नाम से बीटा वर्जन में, और इस ऐप में आपको यूपीआई से लेकर डिजिटल बैंकिंग से लेकर इंश्योरेंस से लेकर कई सारी चीज़ें मिलने वाली है, कई सारी चीज़ें, लोन से लेकर सब कुछ यहीं पर आपको मिल जाएगा। अगर आप देखो कि फ्यूचर प्लान जो यहाँ पर और यहाँ पर आने वाले हैं वो लोन सॉल्यूशंस होगा, जहाँ पर आपको आपके म्यूचुअल फंड के अगेंस्ट में भी लोन मिलेगा। और देखो म्यूचुअल फंड के बिजनेस में भी ये लोग हैं, ठीक है। तो ये बड़ी चीज़ होने वाली है। और आने वाले टाइम में, अभी देखो बीटा वर्जन लॉन्च करा है, आने वाले टाइम में कंपनी फुल फ्लेज जब ऐप को लॉन्च करेगी तो चीज़ें बेहतरीन होने वाली है। और कहीं ना कहीं मुझे लगता है कि अगर बीटा वर्जन लॉन्च हुआ है तो बहुत जल्दी कंपनी जो है वो एक नए प्रोग्रेस की तरफ जा सकती है, वो है इनका इंश्योरेंस और म्यूचुअल फंड के लाइसेंस को लेकर। क्योंकि क्योंकि देखो अभी भी उनको वो लाइसेंस मिला नहीं है, ठीक है। और जैसे ही वो लाइसेंस मिलेगा पूरा खेल पलट जाएगा वहाँ से। एक अच्छी तेज़ी आप एक्सपेक्ट करोगे इवन नंबर्स में भी। और जहाँ तक वॉल्यूम्स की बात करें तो 63 लाख से भी ज़्यादा के शेयर्स आज यहाँ पर ट्रेड होते नजर आए, बड़ी क्वांटिटी में ट्रेडिंग चल रही है। इतना ही नहीं, कंपनी को लेकर अगर आप देखो तो, तो तकरीबन तीन सौ पचानवे रुपये के लेवल से गिरा था ये और दो सौ दो रुपये तक का लो भी बनाया था। मार्केट के भी इसका दो लाख बाईस हज़ार करोड़ के आसपास का देखने को मिल रहा है। कई बार लोग इसको कंपेयर करते हैं एग्जिस्टिंग बैंक से, चाहे वो एक्सिस हो या आईसीआईसीआई बैंक हो, लोग इससे कंपेयर करते हैं कि भाई साहब इसका वैल्यूएशन देखो और इनके प्रॉफिट्स देखो, जबकि इसके नंबर्स देखो और इसके प्रॉफिट्स देखो। तो अगेन मैं कहूँगा कि ये नया बैंक है, ठीक है, सॉरी बैंक नहीं, लेकिन ये नया है, इनकी जो लिस्टिंग है वो रिसेंट है, आपको इसको टाइम देना पड़ेगा। इनके बिजनेस अभी ठीक से ओपन भी नहीं हुए हैं, टाइम आपको देना पड़ेगा इसको, लेकिन जैसे जैसे इनके बिजनेस ओपन होते जाएंगे कहीं ना कहीं रेवेन्यू सोर्स इनके और बड़े बेहतर होते आपको नजर आने वाले हैं। कंपनी को लेकर अगर हम बात करने की कोशिश करें तो सबसे पहले अगर आप इनका पी रेशियो देखोगे तो 145 का है, जो कि महंगा, डेफिनेटली महंगा है ये। लेकिन अगर मैं इसके फ्यूचर प्रॉस्पेक्ट को देखूँ तो कहीं ना कहीं ये एडजस्ट हो जाएगा जब इनके बिजनेस ओपन अप होंगे। अगर इनको इंश्योरेंस का लाइसेंस मिल जाता है, इंश्योरेंस का बिजनेस अगर इनका स्टार्ट हो जाता है तो वहाँ से एक रेवेन्यू जनरेट होगा जिससे और पी एडजस्ट होगा। इनको म्यूचुअल फंड का अगर अगर इनको म्यूचुअल फंड का लाइसेंस मिलता है तो ये और एडजस्ट होगा, तो ये चलता जाएगा। यहाँ पर कोई भी एनालिस्ट खरीदारी की, हालांकि एक ही एनालिस्ट है जो बात नहीं कर रहा है। फिनेंशियल्स अगर देखोगे आप इस कंपनी के तो डेफिनेटली यहाँ पर इंक्रीज होते नज़र नहीं आए हैं। चार सौ पचानवे करोड़ का इनका रेवेन्यू है, जो कि पहले भी देखो अभी इनके नए बिजनेस ओपन हुए ही नहीं है, तो ये पुराने बिजनेस है और मैं इससे इसको जज नहीं करूँगा। इवन जून क्वार्टर के नंबर्स भी मैं कोई ज़्यादा खास उम्मीद नहीं रख रहा हूँ। मुझे उम्मीद होगी तब जब इनके बिजनेसेस खुल जाएंगे, जब इनका इंश्योरेंस का लाइसेंस मिल जाएगा, मिल जाएगा, जब इनका म्यूचुअल फंड का लाइसेंस मिल जाएगा और उसके बाद जो नंबर ये लोग रिपोर्ट करेंगे मुझे उसमें ज़्यादा इंटरेस्ट है। और जहाँ तक प्रॉफिट्स देखो तो 300 करोड़ के आसपास के प्रॉफिट देखने को मिलते ज़रूर है इसके। और शेयर होल्डिंग के बारे में देखें तो जो प्रमोटर है उनके पास 47.12% की होल्डिंग है। प्रमोटर कौन है यहाँ पर? रिलायंस है, ठीक है। और देखा जाए तो भैया लिस्टिंग से लेकर अब तक मतलब इंस्टीट्यूशन ने सिर्फ और सिर्फ यहाँ पर बिकवाली ही करी थी। 4.74% की होल्डिंग म्यूचुअल फंड के पास है, 7.86% डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशन के पास है, एफ I S 19.45% का स्टेक लेकर बैठे हैं और सब ने बिकवाली करी थी। अगर आप देखो लिस्टिंग से लेकर अब तक सब ने बिकवाली करी थी। लेकिन अगेन मैं कह दूँ जिन्होंने खरीदारी करी उनका पैसा बना तो ज़रूर है, ठीक है। और ख़रीदारी करने वाले थे प्रमोटर्स और रिटेल और अदर्स थे यहाँ पर ख़रीदारी करने के लिए। और आने वाले टाइम में मुझे लगता है कि जैसे जैसे कंपनी प्रोग्रेस करती जाएगी, ये जो इंस्टीट्यूशंस अब तक बेच रहे थे वो ख़रीदारी करने के लिए भी आएंगे। रीज़न ये है कि अगर इनको किसी इंडेक्स में जगह मिल जाती है, जो कि काफ़ी ज़्यादा लाइकली पॉसिबिलिटीज़ है कि बीच में चर्चा हो रही थी इनकी निफ्टी नेक्स्ट फिफ्टी में ऐड करने को लेकर, अगर वहाँ जगह मिलती है तो एक बहुत बड़ा इनफ्लो वहाँ से स्टार्ट हो सकता है। अभी हाल फिलहाल में खबर थी बी एस सी हंड्रेड में जगह मिलने को लेकर, अगर वहाँ पर ऐड होता है तो वहाँ से भी एक बहुत बड़ा इनफ्लो स्टार्ट हो सकता है। तो ये सारी चीज़ें हैं कि अगर एक बार किसी इंडेक्स में इसको जगह मिल गई, और देखो कंपनी अपने आप में बहुत बड़ी कंपनी है तो आज नहीं तो कल इसको किसी ना किसी इंडेक्स में जगह ज़रूर मिलने वाली है। बहुत सारे इनके बिजनेस हैं यहाँ पर और रेवेन्यू प्रॉफिट्स भी जो मैं उम्मीद कर रहा हूँ कि फ्यूचर में इनके बढ़ेंगे घटेंगे नहीं, क्योंकि बिजनेस एक के बाद एक नए ओपन होते जाएंगे यहाँ पर। अगर आप जियो की बात करोगे तो मैं अगेन कहूँगा कि मैं पहले भी एक चीज़ यहाँ पर बोल चुका हूँ, मैं अभी भी वो चीज़ बोलूँगा कि अप्स एंड डाउन्स ये होता रहेगा बीच बीच में, लेकिन लॉन्ग टर्म का जो आउटलुक है वो मुझे इसका पॉजिटिव लगता है। मैं मान के चल रहा हूँ कि आने वाले 3 या 4 सालों में ये बहुत अच्छा परफॉर्म करेगा। रीज़न सिंपल है कि बहुत सारे बिजनेस है यहाँ पर, चाहे वो इंश्योरेंस का हो, चाहे वो म्यूचुअल फंड्स का हो, चाहे वो इवन ब्रोकिंग का बिजनेस हो, चाहे वो क्रेडिट कार्ड का बिजनेस हो, चाहे इनका वेल्थ मैनेजमेंट का बिजनेस हो, चाहे इनके और बिजनेस ये जो ओपन अप कर रहे हैं साथ में, जो अभी इन्होंने लिनोवो के टक्कर देने के लिए इन्होंने डिवाइस रेंटिंग का भी बिजनेस है इनका, ठीक है, होने वाला है यहाँ पर। तो बिज़नेस बहुत सारे होंगे, बहुत सारे बिजनेस इनके होने वाले हैं। और आज नहीं तो कल जैसे जैसे वो बिजनेस बड़े होते जाएंगे, डीमर्ज भी होगा ये, बोनस भी देगा ये। तो ये चीज़ें यहाँ पर आपको देखने की, लेकिन हाँ टाइम आपको इसको देना पड़ेगा। आप ये नहीं कह सकते कि भाई साहब ये गिर गया तो भाई अब ये बढ़ना चाहिए। आप देखो यहाँ पर कि एक बड़ी तेज़ी दिखाई थी, तीन सौ चालीस रुपये से भाग के गया था तीन सौ पैंसठ पे गिरा था ये, ठीक है। इवन जब पीएम जब इलेक्शन वाले दिन तो ये भाई साहब एक झटके में बहुत बड़ी और पूरे बाज़ार में तब हालत अफरा तफरी वाली थी, लेकिन दो दिनों से बाज़ार रिकवर कर रहा है। कल भी रिकवरी दिखाई बाज़ार ने, आज भी बाज़ार जो है वो रिकवरी की तरफ जाता नज़र आ रहा है। तो नज़र रखिए आप इस कंपनी के ऊपर। और अगेन मैं कहूँगा जो आपका नज़रिया है, जो आपका आउटलुक है, वो यहाँ पर लॉन्ग टर्म का होना चाहिए, ना कि शॉर्ट टर्म का। लॉन्ग टर्म का आउटलुक मुझे ख़राब नहीं लगता है। शॉर्ट टर्म में डेफिनेटली होगा कि अप्स एंड डाउन्स होगा, जैसे कि एक महीने में ये एक्चुअली में देखो तो पाँच परसेंट डाउन है, लेकिन अगर आप देखोगे इसका ग्राफ तो ये ऊपर ही ऊपर भागा है, अभी थोड़ा बहुत कंसोलिडेट कर रहा है। यहाँ पर बाय ऑन डिप्स के अप्रोच के साथ आपको चलना चाहिए। अगेन मैं यहाँ पर वर्ड इस्तेमाल कर रहा हूँ बाय ऑन डिप्स। दस परसेंट के डिक्लाइन पर ऐड करो, ऐसा नहीं कि दो दो तीन तीन रुपये गिरा और आप एवरेज करने यहाँ पर लग जाओ। दस बारह परसेंट के डिक्लाइन पर एवरेज करने के मौके आपको यहाँ पर ढूंढने चाहिए। और जो नज़रिया है, जो टारगेट है, वो कम से कम तीन चार साल का होना चाहिए। अगेन ये मेरा पर्सनल ओपिनियन है, कोई भी इन्वेस्टमेंट एडवाइस नहीं है। ये वीडियो को यहीं पे एंड करता हूँ। पसंद आया हो तो लाइक करो, शेयर करो, चैनल पर अगर पहली बार हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। और Jio Financial Services के बारे में आप क्या सोचते हैं वो भी आप मुझे कमेंट में लिख के बता सकते हैं। Thank you.